गोविंकर उखंड के महात्मा गांदी राज की विध्याले राम बास में 68 वी जिला इस्तरिय विध्याले तिरंदाजी खेल कूद प्रतियोगिता का शुभार हमुगा ये प्रतियोगिता 24 सितंबर से 17 सितंबर तक आयोजित की जाएगी कारेक्रम की मुख्य आती थी उफखंड अधिकारी विनिता स्वामी थी इस जिला इस्तरिय विध्याले तिरंदाजी प्रतियोगिता में जिले की 22 टीम भाग ले रही है जिनमें 63 बालक वर्ग एवं 32 बाले का वर्ग में 45 प्रति भागी भाग ले रहे है उफखंड अधिकारी विनिता स्वामी ने खिलाडियों को अपने उद्भोधन में काहा कि जो गुरुजन हमें इन खेलों के प्रति तयार करते हैं जागरुप करते हैं वे सभी धन्यवाद के पातर है क्योंकि हमारी जीवन में सिक्षा जितनी आवशक है उतना ही खेल भी आवशक है तो रंदाजी जैसी प्रतियोगिता में अभी हमें काफी प्रयास करनी के आवशकता है इसमें आप जैसे बच्चे हमारे देश का बवश्य है ग्रामिन शेत्रों में खेलों के पती काफी संभावनाय है और यहां से काफी प्रतिभाएं आगे निकल कर आ सकती है उपखंड अधिकारी विनिता स्वामी के द्वारा जंडा रोहनकर खेलों के विदिवत शुभारम की गोशना की गई जिसने की शमता देती हैं हमारी गुरुजन जो हमें इन खेलों के लिए तयार करते हैं प्रिवित करते हैं वे सबी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद के पातन हैं क्योंकि खेलों में पढ़ाई में जितना बढ़ना आवश्यक है उतना ही खेल यह हमारे जीवन में आवश कि दिपीका गुमारी दूला बेनर जी और अभी हाली के जो उलंपिक का अलिंपिक्स हुए है उन्हें शीत अजदीवी जैसी जो प्रतिवाएं है खिलाडी है वह में महाल पेविणा इस खेलों में आगे बढ़ने की तरफ देती है सर इसमें टोटल 20 टी में भाग ले रही है जिसमें लगवग 90 छात छात्राइं खेलाडी छात छात्राइं भाग ले रही है हमारा ये ग्रामिन अंचल का खेल है गत्वर साब के खेड़ा में मूद में जिलश्तिरी पिट्चोकता हुई थी वहाँ से एक बच्ची का चैन इनिनाएक पैनल ने किया था जो कि हमारे एसी एपाई से नेशनल में गॉल्ड लेका आई है अलवर के लिए राजस्तां के लिए और सब तो यह है कि आज के दिन पढ़ाई से जादा विटेज खेलों को होना चाहिए खेलेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया और आज स्वास्त की दरश्टी से देखा जाए तो खेलों की बहुती जादा मेहता है और आने वाले दिन खेल और योके आने वाले है मैं से रामियास मिना व्याक्याता सारारिक सिक्षा रेन